हेलो फ्रेंज वेल्कम पैक टू मैं चानल आज हम बनाएंगे चुकंदर का जूस चुकंदर हमारे लिए बहुत ज्यादा फायदेमंद होता है तो इसमें बहुत सारे बिटामिन्स पाया जाते हैं जैसे कि आयरन केल्सियम मैगनेशियम तो चलिए इसे बनाना स्टाट करते है यहां हमेख चुकंदर लिये हैं इसे अच्छी तरह से पिलर से पील कर लेंगे और चुक्रों में काट लेंगे ताकि यहीजली घ्रेंड हो जाए इसे एक घ्रेंडर जार में डालेंगे तो सब पुदीना की पत्ता लेंगे एक इंच अध्रक की तुक्रा एक मिडियन टमाटर और एक चोथाई चमबच काला नमक इसे अच्छी तरह से फाइनली ग्रेंड कर लेंगे थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे तो यह देख सकते हैं पीश्चुका है अभी इस्टेनर लेंगे इसे अच्छी तरह से छाण लेंगे बहुत जल्द बन कर त्यार हो जाता है तो इस तरह से अच्छी तरह से छाण लेंगे आप अगर नमक ना पसंद करते हों तो इसके जगह पे सक्कर भी यूज कर सकते हैं आपके उपर है नमकीन या मीठा जो भी बनाना चाहें दोने ही अच्छा लगता है तो अच्छी तरह से छाण लेंगे चुकंदर का जूस बनकर हमारा रेडी है देख सकते हैं इस तरह से देखने में बहुत ही ज्यादा कलरफूल लग रहा है तो आप इस तरह से चुकंदर का जूस बनाएं और पिलाएं बहुत ज्यादा फायदे बंद होता है यह हमारे बॉड़ी के लिए आप चाहें तो इसे डेली यूज कर सकते हैं तो अगर मेरे बनाए हुए रेसिपी आपको अच्छी लगती हो तो इसे लाइक करें सब्सक्राइब करें और शेयर करें तब तक के लिए बाई बाई मिलते हगली वीडियो में